Hello friends, welcome back to my YouTube channel ASee English Academy. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम used to और Accustomed to के बारे में जानेंगे। वैसे तो इन दोनों में कोई खास अंतर नहीं है। इन दोनों का मतलब आदत होना या फिर आदि होना या फिर लत होना या फिर अभ्यस्त होना होता है। प्रेजेंट में मतलब वर्तमान में अपनी आदत बताने के लिए आप सबसे पहले सब्जेक्ट लिखेंगे, फिर इज़, एम, आर इन तीनों में से कोई एक, फिर used to या फिर Accustomed to का इस्तेमाल करेंगे, फिर नाउन का इस्तेमाल करेंगे। चलिए इस बात को कुछ एग्जाम्पल्स के थ्रू समझने का प्रयास करते हैं ताकि आपका फंडा एकदम क्लियर हो जाए। अगर आपको कहना हो कि वह किताबों का आदी है, इस बात को आप दो तरह से कह सकते हैं। पहला, he is used to books, या फिर आप कह सकते हैं he is accustomed to books. एक और एग्जाम्पल देख लेते हैं ताकि आपको बात अच्छे से समझ में आ जाए। अगर आपको कहना हो हमें चाय की लत है, इस बात को आप कह सकते हैं we are used to tea, या फिर आप कह सकते हैं we are accustomed to tea. और अगर आपको ये बात पास्ट में बोलनी हो तो आप वाज या वर का इस्तेमाल करेंगे। जैसे अगर आपको कहना हो वह किताबों का आदी था, इस बात को आप कह सकते हैं he was used to books, या फिर आप कह सकते हैं he was accustomed to books. तो दोस्तों, आपको जब भी अपना कोई लत के बारे में, अपनी कोई आदत के बारे में बतानी हो तो आप used to का इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर Accustomed to का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर प्रेजेंट में बोलनी हो तो इज़, एम, आर का इस्तेमाल करेंगे और पास्ट में अपनी बात बतानी हो तो वाज या वर का इस्तेमाल करेंगे। तो दोस्तों, आई होप कि वीडियो आपको बहुत अच्छे से समझ में आ चुका होगा। अगर आपको ये वीडियो समझ में आई है तो आप बताइए कि आप किस चीज़ के आदी हैं या आप किस चीज़ के आदी थे। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो गाइस, आज के इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कर दें, अपने सारे दोस्तों के साथ शेयर कर दें और इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें। साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर वीडियो को नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिलती रहे। Okay friends, thank you very much for watching this video. Keep practicing and keep learning.